अब बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट डिफेक्ट की, जो है प्रेस बायोपिया। प्रेस बायोपिया को हम लोग ओल्ड एज हाइपरमेट्रोपिया भी कहते हैं, क्योंकि ये जो डिफेक्ट है ज़्यादातर आपको ओल्ड एज इंडिविजुअल में देखने को मिलता है। इसमें जो आँख की एकोमोडेशन की पावर है,
एकोमोडेशन का मतलब होता है ability to adjust the focal length, मतलब मतलब फोकल लेंथ को एडजस्ट करने की एबिलिटी को हम लोग क्या बोलते हैं, एकोमोडेशन बोलते हैं। आगे बढ़ते हैं। एकोमोडेशन के कारण अब बूढ़े लोगों को दिक्कत होने लगती है दूर की वस्तु और नज़दीक की वस्तु दोनों को देखने में। अब हम लोग बात करते हैं प्रेस बायोपिया के कारण के बारे में, रीजन। इसके मेनली दो कारण हैं। पहला है weakening of ciliary muscle, ciliary muscles का कमजोर हो जाना, और इसका दूसरा कारण है decreasing flexibility of eye lens, मतलब आई लेंस की फ्लेक्सिबिलिटी का कम हो जाना या घट जाना। ये दो कारण है किसी को भी प्रेस बायोपिया होने के। अब हम बात करते हैं इसके करेक्शन को, कि इसको ठीक कैसे कर सकते हैं। इसको ठीक करने के लिए कॉन्केव और कॉन्वेक्स दोनों लेंसों की जरूरत पड़ती है। जो व्यक्ति प्रेस बायोपिया से सफरिंग होते हैं उनके चश्मे पे आप देखोगे दोनों तरह के लेंस होते हैं, कॉन्केव लेंस भी होते हैं और कॉन्वेक्स लेंस भी होते हैं। कॉन्केव लेंस की मदद से वो दूर की वस्तु को देखते हैं, जबकि कॉन्वेक्स लेंस की मदद से वो क्या करते हैं, पास के ऑब्जेक्ट को देख पाते हैं। कॉन्केव लेंस ऊपर की तरफ होते हैं जबकि कॉन्वेक्स लेंस नीचे की तरफ होते हैं। इस तरह से ये ठीक होता है।